पीपाई शाय हेलो गाईज वेल्कम बैक टू मैर चैनल अनाविय के व्लोग्स तो कैसे हैं आप सब लोग तो मौसम इतना जबरदस्त हो रहा था तो हमने सोचा चलो सुन्दा नर्श्री चलते हैं तो जब हम जाने के लिए घर से निकले तो इतनी तेज बारिश होने लगी तो मुझे तो बारिश बहुत पसंद है और बारिश देखकर मेरा तो दिल खुश हो गया था तो बारिश में भी गूमने जाने का अलगी मज़ा है तो चलते हैं फिर तो पहुँच गए हैं हम फूलो की नगरी सुन्दर नर्श्री तो चलिए देखते हैं विर तो क्या ही खुपसूरत मजा रहा था इतना मजा रहा था न हमने इतना इंजॉय किया तो हम आगे बढ़ते रहे और मैं यहां बारिश को महसूस कर रही थी तो चलते चलते लगने लगी भू तो फिर हमने सोचा कुछ खाना पीना हो जाए तो सुन्दर नर्सरी काफी बड़ा पार्क है इसे हमें एक दिन में तो घूमी नहीं सकते तो यहां की टाइमिंग रात को दस बचे तक की है तो खाने भीने के बाद हमने सोचा के जूला जूलने चलते हैं लेकिन जूले बंद हो चुके थे क्यूंकि हम सभी को जूलों में बैठना बहुत पसंद होता है ना जूले तो मिले नहीं तो फिर हम क्या करते आगे बढ़ते रहें चलो कोई बात नहीं लेकिन ये जो नजारे थे तो बड़े ही खुबसूरत लग रहे थे तो क्या ही जबर्दस व्यू था देखिए आप भी तो चली मौसम भी है मौका भी है फिर शायरी हो जाए इतनी जल्दी हिम्मत हारा नहीं करते जो लोग मैनत से किनारा नहीं करते पहले अपनी हिम्मत का तो अम्तिहान ले यू ही बेवजा किसी को पकारा नहीं करते जिनके दिल और जुबान तर हो महबबत से वो कभी नफ़रत की तर इशारा नहीं करते तो शाम हो गई थी और बारिश रुख गई थी हवाओं का सिलसिला चल रहा था तो बारिश का मौसम हो ठंडी हवाएं हो और चाय का कपना हो तो ऐसा तो हो नहीं सकता तो फिर हम चलें बार की तरफ घर जाने के लिए तो आज का दिन बहुत अच्छा रहा बहुत एंजॉई किया हमने तो आपको कैसा लगा मेरा व्लॉग तो जिन्दगी का एंजॉई करते रहें वीडियो को लाइक करना बिलकुल भेना भूलें सब्सक्राइब करें खुश रहें थैंक्स पर वाचिंग ओके बाई